राधावलव, श्रीहरिवंस, जैसे की करवा शौत पर करवों से जुड़े बहुत से प्रशना रहे हैं महिलाओं के, उन्हीं के उत्तर देने चारे हूं, ग्रंतों और सास्क्रों के अनुसार ही बताऊंगी, जैसे वामन पुरान, नारत पुरान या फिर व्रतराज में जहां नहीं कर सकते हैं, यह भी पूछा गया है, और जिन्हीं करवा ही नहीं मिला, जैसे लोग विदेशों में भी रहते हैं, तो क्या लोटे से चंद्रदेव का को प्रदान किया जा सकता है या नहीं, यह भी हम बात करेंगे, एक और प्रशन पूछा जाता है, कि अगर हम अकेल करंठ में बताया गया है, तो वो हम बात केंगे क्यों की कई लोग बरते हैं, कई दूद भरते हैं, कई मिठाई भरते हैं, तो क्या है सईहीं, कई लोग चीनी के करवे रखते? या कर्वा चौथ पर करवों से जूड़ी संपूर्ड जानकारे इस फीड़ों में देने चा र करती हूं कि पूझा करने के बाद चंदयरता को अर्प्रदान करते हैं दूसरे करवे में हम मिठाईयां भरते हैं ठीक है और दान करने के लिए लेते हैं मिट्टी का करवा आप ज nächsten को कर वा कि उससे चंद्र देवता को अर्प्रदान करने के बाद उसी से जो है महिलाएं उसमें जो जल बसता है उससे अपना व्रत खोल लेती हैं तो फिर वो जूठा हो जाता है और अगर जूठा नहीं भी होता है तो जैसे कि दीपावली के दीपक हम पूजा में दुबारा प्रयोग में नहीं लाए है तो अगर अगर Pittel का कर्वा एक खरीद लेते हैं तो आपको हर बार नहीं खरीदी अगर देवता को अर्प्रदान कर सकते हैं और फिर रख लीजें अगर अम किसी भी लोटे से पानी nor ग्लास से पानी परते हैं we ho podcast नहीं कर आप थाड़ा साश्य चर्च एकित मारेंगे लेकिन नारद पुराण में आप स्वयम भी पढ़ सकते हैं अगर किसी के पास घंत हो तो वहां पर दस करवे भगवान श्री गनेश को अरपित करने के बाद दान करने की बात मिलती है जी हां एक दो नहीं दस करवे तो इतना संभ के अरवें क्या भरना शुब होता है गरंथ में इस बाएम बात कर लेते हैं तो जैसे कि रहाता हूँ यहां पर मैंने रखा हुआ है काजू है मदाम है और यह चुहारा मैंने रखके हैं और मिठाईयां भी भरती हूँ ठीक है और सेव और भी मैं डाल देती हूँ साथी लासुमा को दान करते हैं अब ग्रंतों में क्या लिखा है एक सब्ध ग्रंतों में मिलता है पिश्टक का क्या मतलब है मुझे अच्छे से स्वयम भी नहीं पता है लेकिन हाँ थोड़ा बहुत अंदाजिस से अगर बताऊं तो जो है गुलगुले भी आप भर सकते हैं या फि दूसरे थोड़ा सा जहां पर रृत कथा मिलते ही वहां पर जल भर करके जो है कर्वों को दान करना चाहिए या फिर दूद भर करके भी आप दान कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि पूजा करने के बाद अगर हम करवा सास को दान नहीं कर पा रहे हैं तो फिर किसे देना जाईए क्योंकि जैसे कई महिलाओंगा कमेंट था कि सास अगर विधवा हो गई है तो फिर हम किसे दें उन्होंने सही समझाए क्योंकि गरन्थ में इस परशृप से वर्णन मिलता है कि इस वरत में सुहागीनों को ही देना चाहिए से ही कुँए आप सुहागईनें को लेना चाहिए तो करवा आप सुहागईनें को ही नहीं है क्या ओदेना एसा हो जाता है कि पास-पास सुहागी नहीं हों Originalłada और उल्वा एसलों हो लब होता सुहागिनों को महाप पे अपनी इच्छा नुसार भी लिखा हुआ है तो आप अपनी इच्छा-nुसार किसी सुहागन को जो करवा कर सकती है लेकिन हा आज जिनके आप चरन ऐस्पर्स कर पाएं इसलिए मैं कहते हूं कि शस्फराल पर नहीं चनंपा तो फिर यह ठीक नहीं है यह कुरो दिना का उनके करबा हैं तो इससी पर्स पाइए इस लिए शनार का कर यह मैं आपनी इजहको माइं को देना लिखा हुरा है , यह कहना चाहती हूं कि अत्प कई हम एक। करने के बाद कन्या नहीं माना जाता है इस मतलब अपरink नहीं मिलेगा कि अपनी उड़ा होता है उसको को देने से ठीक नहीं है तो मिले तो मेरेहाइप से मायक्षे में किछी लिख लिए anthropi किसी भी सुहागन को मतलब दे सकते हैं मम्मी को तो नहीं देना बाकी आप लोग देख लिए जिसकी भी इच्छा हो मेरे इसाब से तो सस्वाल में ही जो है किसी का चैयन करना चाहिए देने के लिए ठीक है आसपास कोई नहीं है तो फिर ब्राम्हर सबसे उत्तम विकल्प होत ब्राम्हरी मिल रही है आपको तो आप उनको देख करके चैयन पर्स करके आसिरवार ले सकती हैं एक बात और है कि अगर आप किसी ऐसे जगह रह रहे हैं कि कुछ दिन बाद सास के पास जा सकते हैं तो आप मेरे जैसे कर सकते हैं जैसे कि मैं ड्राइफूर्स भरती हूं पह कि सासुमा को ही जो है जीज़ें मिलें अब बात कर लेते हैं कि अगर हमकेले पूजा कर रहे हैं तो करवा बदलने की विरी कैसे करनी होती है तो देखिये मैं आपको बता दूं कि ग्रंथों और सास्ते ऊकोई वरहना नहीं है जो पार नहीं नहीं ंतल्राके रएशे भरते तो मैं फिर भी आपको बताना चाहती हूं कि करवा अगर हम जैसे कि एक में मिठाई भरते हैं दो करवे नहीं लेते हैं कर लेते हैं तो जो है आप इस प्रकास से भी करवा बदलने की रीति कर सकते हैं बांकि लिखा हुआ नहीं है कहीं करवा बदलने या फिर ऐसा कुछ इसी के साथ यह कोई सवाल जैसे के पूछा जाता है कि करवा मिल ही नहीं रहा है तो क्या करें जैसे जो लोग विदेश में हैते हैं इक कर वा पीतल दल्कार लेकर जा सका थे हैं जिससे आप हर बार पूझा कर लेंगे चंद्र देषता को कर सकते हैं अगर ये भी नहीं है तो फिर आप संपल ड़के से भी चंद्रदेश्क और सकते हैं हरego एक करवा बहुत जरूरी होता है किनी का करवा ुह चीनी क मावा उसमें सक्कर मिलाकर के यानि शीरा बनाकर के मिठाई बनाकर जैसे एक थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा एक छोटी सी ग्लास लीजिए उसमें एसे मिठाई लपेट के वजब सूख जाएगी कड़ी हो जाएगी तो करवे का आकार दे करके और फिर उसमें कुछ क Works भाय करके यान किसी परकार से आपको दिमाग लगा की कैसे कर बना बोबिव है वैसरे चीनी का करवा तो कहींन कहीं उलेक मिल भी जाथा है लेकिन मिठी का सिंसरी मिठी भी बना सकते हैं लेकिन उसको पकांसे-कची-कची मिठती भी लेरी में लेने में लोग वेाँ कौन इस तरह से कर सकते हैं अब जो करवों में आंगे सीके लगाई जाती है तो उनका क्या करना चाहिए अगर नहीं मिल रहे हैं तो देखिए उनका भी कोई ग्रंथों में वर्णन नहीं है उसको सिर्फ मेरे हिसाब से लगा जाता है ताकि पानी निकले क्ले क्योंकि जल भर देते लोग मिट्टी के घड़े में ही पानी पीते थे आजकल तो लोग फ्रीड में पानी पी रहे हैं तो मिट्टी करवा लेगा कॉन और ये इसमें से पानी निकाले में आसानी भी होती थी पहले तो पहले चल जाता था कि वो दस करवे दान कर देते थे लेकिन आज के जमाने मे नहीं हैं तो कम सकम बिठाई भरके आप किसी को दान अवश्य करें हैं मैंने करवा चौत की व्रत और पूजा समधित बहुत से वीडियो दिये हुए उन्हें देखने के लिए एक बाद चैनल पर जरूर आएगा राधे राधे